नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चनल पर आज हम बनाएंगे आलू और हरे मिर्च की पकोड़े जो बहुत ही टेस्टी होते हैं यहां पर हमने आलू लिया है धो के इसे हमने बारिक-बारिक कट कर लिया है गोल सेप में और यहां पर हमने लिया है हरी मिर्च मीर्च के help से बीच में हम कट लगाएंगे इस तरीके से हम सारी मिर्च को काट लेगे कि आप देख़ आरे हो इस मिर्च में कट लगा दिया है यह याँ पर मación कट ओर यहमे नमक की में pall two तोड़ी शी नमक लिया है एक चम्मच छोटी चम्मच नमक है और यह खटा मचुर है एक चोटा चम्मच और यह मिर्च में हम डालेंगे जो हमने कट लगाये थे इससे बहुत अच्छा टेस्ट हो जाता है आप कभी ऐसे ट्राइ करना मैं ऐसे सारे मिर्च में डाल दूंगी बीच में जहां हमने कट इसमें नमक स्वादनुसार लाल मिर्च एक चम्मच और एक चम्मच खटाम चूर और छोटी चम्मच गरम मसाला एक चम्मच जीरा और बारिक कटी हुई हरिधनिया चाट मसाला और इसे अच्छे से हम मिला देंगे और इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिलाएंगे न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला स्मूथ बेटर बनाना है आप देख पा रहे हो आलू के पकोड़े के लिए बिर्कुल ऐसा ही घोल चाहिए आलू को अच्छे से हम डिप करेंगे और तेल में डालेंगे मैंने इसमें सर्सो का तेल डाला था और इसे हम चलाते रहेंगे पकोड़े का color change हो गया है और ये पक गया है इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में इसी तरीके से सारा हम निकाल लेंगे पकोड़े को और उसी कड़ाई में डालेंगे हम हरी मिर्च इसके भी हम उसी तरीके से डिप करेंगे और तेल में डालेंगे इसी तरीके से सारी मिर्च को हम तेल में डालेंगे और इसे भी हम चलाते रहेंगे देख पा रहे हो मिर्च के पकवड़े भी बनके तयार हो गए है और इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं हरी चटिनी के साथ गर्मा गरम पकवड़े बनके त्यार हो गए हैं आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, सेयर करना तब तक के लिए बाई, मिलते हैं नेस्ट रेसिपी के साथ